आज की वीडियो काफी दिन के बाद लाया हूँ क्योंकि काफी दिन की मेनत की बाद काफी सारा कंटेंट देखके काफी अच्छा सेटप आप लोगों के लिए बनाया है आज का सेटप रहेगा कंप्लीट क्या मतलब बता है कंप्लीट का मतलब यह कि इसमें बेस लाइने रहे एम्प्लिफायर्स, मिक्सर्स, क्रॉस्वर, वायरिंग, पार लाइट्स, मतलब लाइटिंग भी आ गई और जेंसेट के साथ आज का सेटप है तीन लाग सतासी अजार रुपए में, त्री लाइक एटी सेवन थाउजन में आपका कंप्लीट डीजे सेटप विद चेंसेट लाया हूँ आज के डीजे सेटप में हम लोग देखने वाले हैं बेस, जो कि होने वाले हैं 2000 वाट के आडियो टोन के और से, कॉम्पिटिशन लेवल का ये सेटप तोडने वाला है सबको इसमें डूल 15 इंच के हमने टॉप बनाए हैं जो की लाइनरे हैं इसमें डूल स्पीकर डूल एच एफ लगते हैं ये हैंग नहीं होते हैं ये स्टेबल रहते हैं एक जगा पे और इसके साथ हम लोग देने वाले हैं वी पी बाराजर का एम्प्लिफायर भी इस सारे सेटब का डीटल में आगे की वीडियो में बताने वाला हूँ लेकिन उससे पहले इस चानल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए अगर आप लोग इसे लेना चाहते हैं तो नीचे दिएगे आफिस नंबर पे कॉन्टेक कीजिए या तो यहाँ पे आके भी आप ले सकते हैं महारास्टर में हमारी शौप है और इसका केटलॉग में हमारे वाटसप नंबर पे बना के रखने वाला हूँ आप वहाँ से भी ये केटलॉग देखके इसे ऑनलाइन बुक करा सकते हैं औलोवर इंडिया ये डेलिवरी होता है एक सबसे पहले मैं बात करूंगा बेस की जो की काफी जदा पाउरफुल हमने दिये हैं दो दो हजार वोट के इसमें बेस हैं और यो टोन की और से 5 इंच वोइस कोईल वाला PD1852 मोडल में ये LF7 मोडल में है जो की उल्टे फिट होते हैं क्योंकि इस पे एर वेंटिलेशन आपने वाले को इसी लिए इसके साथ एंप्लिफार मैचिंग के लिए हमने ओडियो स्टेंडर्ड का VP12000 दिया है जो कि कई सारे मेरे पुरानी वीडियो में आपने देखा भी होगा ये एंप्लिफार कफी जादा सॉलिड है और कफी बड़ा भी है साइज में इसके बाद लाइने रहे आगे बताऊंगा मेरे ख्याल से हमरे लाइन का कोई वेक्टी तो होगा नहीं जिसने आडियो टोन का 1852 स्पीकर ना देखा हो क्योंकि इंडिया का सबसे जादा पाउरफुल और सबसे जादा चलने वाला स्पीकर इसे ही माना जाता है हमने 4 स्पीकर फिट कियें डूल 18 में और साथी साथ पी ओडियो का ये 15 इंच वाला मॉडल हमने ओपन करके रखे हैं जो कि हम लोग डूल 15 की लाइनरे में लगाने वाले हैं ये स्पीकर सामने से कुछ ऐसे देखते हैं जिनके कौन आपको देख रहे हैं Solid C Tonal Quality होती है इसकी और इसका Low Frequency, Vibration और Punch में कमाल मिलता है 15 इंच में P-Audio जो की एक Mid Frequency और Lower Mid Frequency पे काम करता है ये स्पीकर अपने टाइम से आज तक कमाल किये जा रहा है सेंटर में आप लोग Dust Cap देख सकता हैं जिस पे P-Audio का Branding दिया गया है तो यह speaker देखिए हम लोग fitting आपको दिखा देता हूँ मैं यह LF7 cabinet है इसमें उल्टा लगा है आपने इसका reason मैं कई सारे पहले भी बता चुका हूँ कई बार यहां से ventilation है और यहां से holes भी है inner outer voice coil को अंदर से और बाहर से आपको air देना होता है हवा देनी होती है और वो भी उतनी ही pressure से क्योंकि हवा इधर से खीचेगा तभी यह force से आगे जाएगा और sound produce करेगा और वही sound घूंके horn के जैसे यहां से बाहर आने वाला है यह वाला concept है इस cabinet का अब इसी लिए यह cabinet दिया है क्योंकि इतना heavy voltage अगर आप front loading में चलाएगे तो शायद इतना अच्छा output आपको नहीं देगा यह reverse में जितना देता है उतना बात करते हैं लाइने रिखी तो इसमें हमने डाले pure audio के speakers जो की 400 वाट के हैं पंद राइंच में dual speaker dual hf वाला यह cabinet है जिसमें center में हमने hf लगा रखे हैं इसका point source बदल दिया है ताकि यह लंबी range तक जाए और mid और high frequency आपको एक लेवल में मिले एक जैसी मिले तब ही यह dual speaker dual hf बनाया है hf इसमें 750 watt के होंगे 18 बार आपका horn लगाया हमने बीच में और इसको पूरा grill से cover किया जाएगा ताकि सामने वाले को यह पता ना लगे कि आपका formula क्या है तीसरा इसके लिए amplifier हमने दिया है piano का 2500 यह एक बहुत ही stable amplifier है और आप इस liner पे से शांदार दिम्राज चला सकते हैं इसके बाद सारी wiring के साथ हमने दिया इसमें cross over और एक mixer mixer तो obviously आप जानते हैं audio tone का M5 mixer इसमें होने वाला है और NX audio का cross over है जो की 3-way है हम इसे 2-way पे चलाने वाले है As obvious है कि हम लोग Dan Acoustic का network kit इसमें लगाने वाले हैं जो की 750 का होने वाला है इसमें दो network kits लगने वाले हैं जो दो HF चलाने के हमारे काम में आने वाले है 750 का HF होने वाला है और speakers को हम लोग parallel connect करने वाले हैं without cross over में क्योंकि हमने actually active cross over साथ में इसके दे रखा है Connections काफी easy होते हैं लेकिन heavy gauge के wire इसमें लगा जाते है एलंग की nut bolt से इसे fit किया जाता है fitting देखना भी अपने आप में एक अलग अनुभव होता है इसलिए मैं आपको short सी fitting की वीडियो भी दिखाता हूँ तो यह है हमारा design जो की पुराने टॉप से inspired है यहां पे नाम आड़ा दिख जाएगा आपको और यहां से आप लोग दो speaker देख सकते हैं और बीच में dual वाला player देख सकते हैं हर एक speaker को उसका air ventilation दिया गया है ताकि वो proper amount of air intake करे और बाहर आपको output में result अच्छा मिलता रहे square cabinet है ताकि आप लोगों को रखने में, बांधने में, DJ build लगाने में easy हो जाए जो कि DJ build हम लोग इसके साथ देने वाले वो और दूसरी बात कि इसको handle 6 दिया है ताकि आप easily से दो लोग उठा सकते हैं cable वाले lights हैं, यानि कि आप पहला light set कीजिए और बाकी के तीन उसी सबसे काम करेंगे जैसा पहला कर रहा है आप चाहे तो इससे sound पर भी रख सकते हैं, हमने demo में sound पर रखा हुआ है इसके बाद इस सारे load को चलाने के लिए है जैन सेट यह वो जैन सेट है जो मैं अपनी पुरानी वीडियो में review कर चुका हूँ 10 के विएगा, यह पूरा load आराम से इस 10 के विए जैन सेट पे आप चला सकते हैं लगबग 8 घंटे तक तो हमने भी trial किया हुआ है, आप भी इसे चला सकते हैं देखिए जैन सेट का packaging अलग से आता है, carrot packaging होता है, लेकिन यह सारे जो item है यह अलग pack होते हैं हम लोग generally छोटी गाड़ी करते हैं और उसमें यह भेज देते हैं all over India लेकिन कई बार distance जादा होने से ट्रांस्पोर्ट से इसे भेजा जाता है बात करूंगा मैं stability की, हर एक item well experience वाला है और बहुत ही पुराने instruments को हमने लिया है जो पहले से ही already success है इसमें नया कुछ डालके उसे बेगारने की जरूरत नहीं थी इसलिए हमने पुराने format पे ही काम किया है लेकिन setup सुन लीजिए कि कैसा बसता है है लाजा जाता है तिल्म चुलागा दीने कुणा पक्सी नहीं ने दाखसूर वाकों से अपने की दरता नहीं मत्यसमें पक्त करता पुटलिया बेंके इश्कवारों ने तोहत ही तांग किया अब तक प्रेदाना प्रेदाने हुआ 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 है को चुळाना निम्बे को आणा बस्ने यह अधिर हाखो से वाखो से अपने मों पड़ता नहीं मरने से मोई 3, 2, 1, let's go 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 3, 2, let's go 3, 2, 1, let's go 3, 2, 1, let's go यहां से यह आप लोग देख सकते हैं, यह बोर्ड आया हुआ है यहां पे और यह बोर्ड से ही सारा वाइरिंग गया हुआ है, वीपी 5,000 को भी और पियानो के पचिस सो को भी, क्रॉसोर, मिक्सर और यहां से दूसरा बोर्ड कनेक करके यहां से अमने पार लाइट लगा हैं तो अब आईए इसका टेस्टिंग लेते हैं एक बार, आउट्डोर का तो आप लोगों ने सेट अप सुना, हमने इसका आउटडोर और इंडोर दोनों टेस्टिंग का टेस्टिंग किया था और इसे जेंसेट पे आपको लगा के भी मैंने दिखाया हुआ है हाँ, नो डाउट जेंसेट में थोड़ा बहुत आवाज आता है लेकिन जेंसेट अगर सेट अप के पीछे रहे, तो आगे इसका आवाज मालुम भी नहीं पड़ता है अपना सा वॉलिम होता है इसका, और दूसरी बात, यह इजी टू कैरी है यह सेट अप डिजाइन करने का एक बहुत ही अच्छा मकस्त था यह वो था कि एक ही गाड़ी में कॉम्पिटिटिव लेवल का सेट अप आप बिठा सकें विथ 15 इंच लाइन एरे क्योंकि आपको लो मिड भी उतनी सॉलिड मिलनी चाहिए और दूसरा यह था पार्ट कि सारी चीजों में स्टेबिलिटि होनी चाहिए अब इन स्पीकर्स का बज़ना कैसा है यह तो मुझे एक्स्प्रेन करने की जरूती नहीं क्योंकि यह स्पीकर्स सब लोग जानते हैं कि बहुत ही शांदार बचते हैं प्रियो आडियो 15 इंच में और 18-52 आडियो टोन का सुपब स्पीकर बचते हैं और साथ ही साथ आडियो स्टेंडर्ड का 12,000 एम्प्लिफार भी काफी ज़ादा स्टेबल होता है अब यह पैकेज डील जो है 3,87,000 इसमें हमने ग्रिल्स जो है टॉप के और बेस के ब्लैक रखें आप अपने एसाब से भी थोड़ा बहुत कस्टमाइज कर सकते हैं बेस में आप शेर वाली जाली भी मांग सकते हैं अगर आपको चाहिए तो वैसे यह सेट अप एकदम convenient pricing में हमने इसलिए बनाया कि requirement आप लोगों की आ रही थी और जैसे गनेश उत्सो और नवरात्री का टाइम आ रहा है तो मंडल वाले हुए या मतलब प्रेंट सर्कल हुए या जो भी हुआ उनके लिए सेट अप बहुत ही जोरदार होने वाला है और चार चान लगाने वाला है आपके शोज में तो आशा करता हूँ कि आज का सेट अप आपको अच्छा लगा हो पुराने experience से बनाया हुआ है और stable material इसमें दिया गया है मैं आपसे अगली वीडियो मिलता हूँ आज की वीडियो में इतना ही थैंक्यू गाइस